Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 13 July 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 12 July 2023 के Current Affairs का रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपको आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको एक घंटे के Current Affairs का एनालिसिस मात्र 10 मिनट में। क्वेश्चन है पहला कि GST council की 50वीं बैठक में ऑनलाइन गेमिंग पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने को मंजूरी दी है? आंसर है ऑप्शन सी 28%। GST council की 50वीं बैठक में ऑनलाइन गेमिंग, घुड़सवारी और कसिनो पर 28% टैक्स लगाने को मंजूरी दी गई। पहले इन पर टैक्स की जो दर थी वो 18% थी। ग्लोबल फायर पावर की रिपोर्ट 2023 के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत की रैंक क्या है? आंसर है ऑप्शन डी चौथा। रक्षा संबंधी डेटा रखने वाली वेबसाइट ग्लोबल फायर पावर की सैन्य ताकत सूची 2023 में दुनिया के 145 देशों की सेनाओं की क्षमताओं का विश्लेषण कर रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें भारत के पास दुनिया की चौथी सबसे शक्तिशाली सेना है। दुनिया के सबसे शक्तिशाली सेनाओं वाले पांच देश जो हैं वो हैं अमेरिका, रूस, चीन, फिर चौथे नंबर पर है भारत, उसके बाद पांचवें नंबर पर United Kingdom. Global fire power की ओर से जारी की गई सैन्य ताकत सूची 2023 में दुनिया के सबसे कमजोर सैन्य बल वाले देश भी शामिल हैं। इसमें भूटान और आइसलैंड शामिल हैं। इनका मूल्यांकन 60 से अधिक कारकों पर किया जाता है। मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव जो 12 July 2023 को भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए। आंसर है option B Sheikh Mohammed bin Abdul Karim Al Issa. Muslim World League के महासचिव डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल सॉरी अब्दुल करीम अल ईसा 12 July 2023 को पहली बार भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए। राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू से भेंट की। दोनों नेताओं ने सभी रूपों में आतंकवाद की निंदा करते हुए आतंकवाद के विरुद्ध जीरो टॉलरेंस का आह्वान किया। भारत जापान समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास 2023 जैमेक्स 23 का सातवां संस्करण 5 जुलाई से 11 जुलाई तक कहां आयोजित किया गया?
आंसर है ऑप्शन डी, बंगाल की खाड़ी में। भारत जापान समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास 2023 जैमेक्स 23 का सातवां संस्करण बंगाल की खाड़ी में 5 जुलाई से 11 जुलाई तक आयोजित किया गया। इस युद्ध अभ्यास में दोनों देश समुद्री युद्ध के सभी तीनों स्तरों, सतह, उपसतह और हवा में उन्नत स्तर के अभ्यास में शामिल हुए। विश्व मलाला दिवस इंटरनेशनल मलाला डे किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, 12 जुलाई को। लड़कियों की शिक्षा के लिए पाकिस्तानी वकील और नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की मलाला यूसुफजई की बहादुरी और सक्रियता का सम्मान करने के लिए हर साल 12 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस मनाया जाता है। निम्न में से कौन उनचासवीं सीनियर महिला शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता? आंसर है option A, Padmini Raut. Petroleum sports board की पद्मिनी राउत अपने खेल जीवन में पांचवीं बार भारत की राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियन बन गई है। पद्मिनी राउत अहमदाबाद में चल रही उनचासवीं सीनियर महिला शतरंज चैंपियनशिप का खिताब पद्मिनी राउत ने अपने नाम किया। फाइनल मुकाबले में राउत दो बार की चैंपियन रही दिव्या देशमुख को अंतिम राउंड में पराजित कर यह खिताब जीता। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 13 से 15 जुलाई 2023 तक निम्नलिखित में से किस देश के आधिकारिक यात्रा पर रहेंगे? आंसर है ऑप्शन सी, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात की। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 13 से 15 जुलाई 2023 तक फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात यूएई की आधिकारिक यात्रा करेंगे। फ्रांस के राष्ट्रपति श्री इमैनुएल मैक्रों के निमंत्रण पर प्रधानमंत्री 13 से 14 जुलाई 2023 तक पेरिस का दौरा करेंगे। प्रधानमंत्री 14 जुलाई 2023 को बैस्टिल डे परेड में मुख्य अतिथि होंगे। इन परेड में तीनों सेनाओं के भारतीय सशस्त्र बलों का एक दस्ता भी भाग लेगा। इसके पश्चात प्रधानमंत्री 15 जुलाई को अबू धाबी का दौरा करेंगे। प्रधानमंत्री संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक महामहिम शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के साथ बातचीत करेंगे। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार किस देश के association of world election bodies AWEB के कार्यकारी बोर्ड की ग्यारहवीं बैठक में शामिल हुए? आंसर है ऑप्शन सी, कोलंबिया के। मुख्य चुनाव आयुक्त श्री राजीव कुमार ने association of world election bodies AWEB के कार्यकारी बोर्ड की ग्यारहवीं बैठक में भाग लेने के लिए कोलंबिया के कार्टाजेना में भारत निर्वाचन आयोग के तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया। ए वेब की स्थापना अक्टूबर 2013 में सियोल में की गई थी।
वित्त मंत्रालय ने भारी वर्षा और संबंधित प्राकृतिक आपदाओं से मदद हेतु बिहार को कितने करोड़ रुपए की राशि आवंटित कराई है? आंसर है ऑप्शन ए 624.40 करोड़ रुपए। वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने 22 राज्यों सरकारों को संबंधित राज्य आपदा मोचन निधि एसडीआरएफ के लिए 7,532 करोड़ रुपए जारी किए। यह राशि गृह मंत्रालय की सिफारिशों के अनुसार जारी की गई है, जिसमें बिहार को 624.40 करोड़ रुपए की राशि आवंटित कराई गई है। कॉमनवेल्थ वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? आंसर है ऑप्शन सी ग्रेटर नोएडा में। कॉमनवेल्थ वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 16 जुलाई 2023 से ग्रेटर नोएडा के गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय में आयोजित किया गया है। पाँच दिन तक चलने वाली इस चैंपियनशिप की सीनियर, जूनियर और युवा श्रेणियों में बावन भारतीयों सहित 20 देशों के दो सौ तिरपन भारोत्तोलक हिस्सा ले रहे हैं। किस राज्य या संघ राज्य में आपका मोबाइल हमारा दफ्तर अभियान के साथ मोबाइल दोस्त ऐप का शुभारंभ किया गया? आंसर है ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर में। आपका मोबाइल हमारा दफ्तर अभियान के साथ मोबाइल दोस्त ऐप का शुभारंभ जम्मू कश्मीर के मुख्य सचिव डॉक्टर अरुण कुमार मेहता ने किया। इस ऐप के जरिए जम्मू कश्मीर के लोग सरकार की नागरिक सेवाओं का उपयोग सीधे अपने मोबाइल पर कर सकेंगे। मोबाइल दोस्त ऐप का उद्देश्य जम्मू और कश्मीर के लोगों को उनके मोबाइल से सीधे सभी सरकारी नागरिक सेवाओं तक पहुंचाने के लिए एक व्यापक मंच प्रदान करके सशक्त बनाना है। छठे भारत अरब साझेदारी सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली में। छठे भारत अरब साझेदारी सम्मेलन 2023 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। विदेश मामलों के सचिव डॉक्टर औसाफ सईद ने इस सम्मेलन में भाग लिया। तो चलिए अब 12 जुलाई 2023 के करंट अफेयर्स का रिवीजन करते हैं। किसे एशियाई ओलंपिक परिषद ओसीए के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो शेख तलाल फहद अल सबाह को। 3 से 9 जुलाई 2023 तक आयरलैंड में आयोजित विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल 11 पद, कितने पदक जीते? तो 11 पदक जीते हैं, जिसमें 6 स्वर्ण, 1 रजत और 4 कांस्य पदक सहित 11 पदक प्राप्त कर द्वितीय स्थान पर रहा। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने बलात्कार, सामूहिक बलात्कार पीड़ितों और गर्भवती होने वाली नाबालिग बालिकाओं को न्याय दिलाने और उनकी देखभाल के लिए कौन सी योजना लाई है? तो निर्भया कोष।
किस देश में गुइलेन बैरे सिंड्रोम या जीबी सिंड्रोम के कारण राष्ट्रीय स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है? तो ये पेरू में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो 14 जुलाई 2023 को किस प्रक्षेपण यान द्वारा चंद्रयान थर्ड मिशन लॉन्च करेगा? तो mark third launch vehicle mark L V M third के द्वारा। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत संस्कृति कार्य समूह की कहां आयोजित बैठक में लंबानी कढ़ाई की वस्तुओं का सबसे बड़ा प्रदर्शन कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया? तो हम्पी कर्नाटक में। कौन सा एशियाई देश भारत के साथ रुपये में द्विपक्षीय व्यापार की शुरुआत करने वाला 19वां देश बन गया है? तो ये है बांग्लादेश। जुलाई 2023 में फोर्ब्स द्वारा जारी दुनिया की 100 सबसे अमीर महिलाओं में कितने भारतवंशियों को इसमें शामिल किया गया? तो चार को। भारतीय मूल की चार महिलाओं में जयश्री उलाल जो कि पंद्रहवें स्थान पर है, इंदिरा नूई सतहत्तरवें स्थान पर, नेहा नरखेड़े ये पचासवें स्थान पर और नीरजा सेठी ये पच्चीसवें स्थान पर है। ने अमेरिका की सौ सबसे अमीर स्वनिर्मित महिलाओं की इस प्रतिष्ठित सूची में जगह बनाई है। गोल्डमैन सैक्स की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार भारत 2075 तक किस क्रम की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन जाएगा? तो दूसरे क्रम का। चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड में भारत ने कितने स्वर्ण पदक के साथ शीर्ष पर रहा? तो चार स्वर्ण पदक के साथ। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस जीसीआरजी के संदर्भ में सभी कथन सत्य हैं कि भारत संयुक्त राष्ट्र जीसीआरजी में शामिल हो गया है। इस ग्रुप का गठन खाद्य सुरक्षा, ऊर्जा और वित्त में परस्पर जुड़े संकटों से तात्कालिक समाधान के लिए किया गया है। जीसीआरजी की देखरेख चैंपियंस ग्रुप्स करता है, ग्रुप करता है। इस ग्रुप में Bangladesh, Denmark, Barbados, Germany, Indonesia और सेनेगल के राष्ट्रीय अध्यक्ष शामिल हैं। तो ये थे आज के करंट अफेयर्स। आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।